अब देखे इसमें हम क्या करेंगे जब हम रिप्रेजेंट करते हैं नंबर लाइन पर तो इसके लिए आपको पता होना चाहिए अब जब यह आप करेंगे इसमें देखे 20 माइनस 8X लेस देन 4 यह आपको डारेक्ट रिप्रेजेंट इसमें को नंबर लाइन पर करना है थोड़ा सा आइडिया आपको लगाना है जब आप यहां पर लगाएंगे तो देखे 20 माइनस यहां पर जब वैल्यू वन लेंगे पहले 0 लेंगे जब 0 लेंगे तो यह क्या आएगा 20 माइनस 8 लेस देन 4 यानि यह आपको मेंडली करना है यह नोटबुक में नहीं करना है यह आपको मेंडली तो 20 माइनस 8 12 लेस देन 4 तो क्या वो हो पाएगा इसमें नहीं हो पाएगा फिर आप इसमें लेंगे यह value है वो less than 4 होने चाहिए फिर आप इसमें लेंगे यह integer है न हमारे पास हाँ यह integer है फिर आपने यहाँ पर 2 लिया तो 16 हो जाएगा 8 to the 16 20 minus 16 यानि 4 less than 4 नहीं होता फिर आपने यहाँ पर 3 लिया 8 3 जा 24 24 minus 20 तो आपके पास अब जो value आई है यह क्या आई minus 4 minus 4 less than 4 yes यह आपके पास less than हो गया यानि x की value कितने पर आई है 3 पर तो आप इसको जब draw करेंगे यह 0 हो गया 1 minus 1 minus 2 minus 3 1 2 3 जब इसको ड्रो करेंगे तो यह 3 जब हमने value लिये तो 3 से start हो रहा है यह ठीक है लेकिन 3 को आप कैसे ले सकते हैं हमारे पास 2 symbols होता है किये और एक होता है यह पूरा ऐसे तो यह होता है कि इसमें include है value हमें included है और इसमें नहीं होती है not included तो जब इसकी value हम करेंगे represent number line पे तो मैं इसको यहां से यह से करती हो और इसको मैंने क्या रखा open means 2 इसमें include नहीं किया है तो यह हमारे पास इसका solution हो जाएगा अब देखे यह वाला करना थोड़ा सा मुश्किल होगा इसलिए मैं क्या करती हूँ इसके solution के साथ जैसे question number 4 करना है same question number 4 की तरह इसकी value देख लेते हैं क्योंकि उसे easily पता चल जात है आपको जो ठीक लगे उससे करिए otherwise मैं solve करके तब आपको करा देती हूँ okay यहाँ पर है 20 minus 8x less than 4 हमें क्या करना है जो variable है उसके साथ जो यह number है पहले इसको remove करेंगे remove कैसे करेंगे यह हमारे पास क्या है 8x 20 है इसको remove करने के लिए हमें इसको both side में subtract करना होगा subtracting 20 from both sides यह क्या होगा फिर 20 minus 8x minus 20 less than 4 minus 20 अब यह देखिए क्या है 20 से 20 यह cancel होगा यह दोनों minus 8x less than यहां से हमारे पास क्या है minus 16 ओके अब यह 8 आपके पास है इदर 8 को हमें क्या करना है remove करना है 8 को remove करने के लिए both side में हम divide करेंगे divide by 8 on both sides तो यह आपके पास क्या आएगा minus 8 by x 8x divided by 8 less than minus 16 divided by 8 8 से 8 cancel होगे यह 1 आया यह 8 टूजा हमारे पास क्या है minus x less than minus 2 अब इसमें आपको एक चीज और ध्यान देनी है दोनों side में यह जैसे अगर equation हमारे पास होती तो हम क्या कहते है minus से minus cancel होगे ओके लेकिन जब हम inequality करते हैं तो inequality में जब भी आप यह cancel करेंगे तो यह sign इसका reverse हो जाएगा means अब यह x is less than है जब आप इसको करेंगे तो यह क्या होगा हमारे पास x will be greater than 2 यह इस type से होगा question इसमें आपको यह ध्यान देना है कि यह वाली value आप लेंगे x is greater than 2 2 से greater है यह अब यहाँ पर आप यह note कर सकते हैं चाहे तो divide by minus one on both sides ओके यह आप कर सकते हैं लेकिन ध्यान रखना मैं बार बार आपको बोल रहे हूं कि जो यह वाला step है इससे जो next step होगा उसके अंदर जब भी आप minus से minus cancel करेंगे कि कुछ भी करेंगे तो यह sign cancel होता नहीं है इसमें inequality में इसमें हम sign change कर देते हैं ओके अब इसको हमें क्या करना है number line पर इसको draw भी करना है लेकिन इसके लिए आपको यह देखना होगा कि x is greater than 2 जो x की value होगी वो greater than 2 होगी जब भी यानि इसका जो replacement set है वो हमारे पास क्या था x equal to integers है so solution set में इसके x की value greater than 2 आपको लेनी है इसको देखे कैसे करेंगे number line आप लेंगे यहाँ से greater than 2 है तो 0 से start कर लेते हूँ यह अपने number line लिए इसके उपर यह 0 1 2 3 यह equal distance लेंगे अप अब यहाँ पर देखी x is greater than 2 जब भी आप इसको ऐसे represent करेंगे तो इसमें आपको एक चीज़ ध्यान रखनी है greater than 2 यानि 3 से start होगी value किस से start होगी 3 से start होगी 3 से लेके यह कहीं तक भी जाएगी यह infinity तक जाएगी ओके समझा है क्या किया हमने इसमें हमने value यह बताए कि x की value greater than 2 है means 3 से start होगी जब आप इसका solution set replacement set देखेंगे तो इसके अंदर जो solution set होगा इसका solution set में आप start करेंगे कहां से 3 से 3,4,5 and आपको सोगन यह इसका solution set होगा और इसके अंदर एक चीज और भी आती है कि closed interval और open interval यहाँ पर एक dot होता है ऐसे use करते हैं मैं से circle type में अगर यह ऐसे है means यह open है और अगर मैं इसको ऐसे पूरा fill कर दूँ तो यह close हो गया अब यह open और close क्या है वो भी एक बार हम देख लेते है means अगर यह इस type से है तो यह 3 include है जब इसमें आप करेंगे तो यह इस वाल आएगा include है means इसका मतलब क्या है यह included है इसमें ओके अगर यह ऐसे होता यह इसकी जग ऐसे ना ओके यह अगर मैं इसको ऐसे कर दूँ means 2 इसके अंदर include नहीं है ओके तो इसको हम अब अच्छे से कर देते है number line बेड्रो यह हमने पहले समझाने के लिए लिया था कि 3 से start होगी 3 included है हम क्या करते है इसमें greater than 2 है means 2 से extra कोई भी हो सकती है value तो हमने क्या किया इसको यहां से start ना करके इसको open किया और यह as it is ऐसे आप draw करेंगे इसको ओके यह up to zone आगे तक है यह तो आप इसको ऐसे करके थोड़ा से extend करके ऐसे छोड़ दीजी कि यह आगे तक है और यह आपको show कर रही है कि इसमें 2 की value include नहीं है और 2 से ज्यादा वाले सारी value यह इसमें होगी तो solution में आप यहां से start करेंगे और यह open रखेंगे यह अब अगर आपको a part समझाया होगा तो b part भी अभी easily हो जाएगा देखते हैं इसमें पहले इसको solve करेंगे हम इसमें add a 6 इसके साथ 6x के साथ तो हम इसको subtract करेंगे subtract 6 from both sides and replacement set हमारे पास क्या है? whole numbers है 6x plus 6 minus 6 greater than 6 minus 6 यह हमारे पास आया 6x is greater than 6 से 6 के से लिए 0 यहां पर 6 इसके साथ multiply है अब आपको divide करना होगा divide by 6 on both sides 6x divided by 6 greater than 0 divided by 6 6 से 6 cancel हो गया इसको इधर कर देती हूं मैं इधर की साथ में यह आएगा x is greater than 0 means इसमें value of the solution set है solution set में कहां से start हो रहा है whole number से है तो 1 से start होगा 1 2 3 ऐसे इससे आगे कोई भी value होगी इसको number line पे भी ड्रो करना है number line पे ड्रो करने के लिए पहले एक number line आप ड्रो करेंगे यह 0 होगया 1 2 3 4 number line देखो कि नहीं सुंदर ड्रो ही है इस rate नहीं है विल्कुल भी 7 8 यह आप टू ऐसी चलती रहेगी क्योंकि greater than 0 आया इसमें अब greater than 0 है means आपको x को include नहीं करना है तो मैंने क्या किया इसमें open यह open कर दिया ओके उसके बाद आप इसको यह ऐसे लेते जाएंगे तो इसकी value आगे तक जाएगी यह यह इसका solution set हो गया और number line पे भी open now see part minus 4x plus 5 is less than 21 and replacement set is natural numbers तो इसमें देखिए 4x यह plus 5 इसमें हमें given है तो हमें पहले इसको remove करेंगे how we can remove it by subtracting subtract 5 from both sides minus 4x plus 5 minus 5 is less than 21 minus 5 इसमें से 5 से 5 cancel होगा minus 4x is less than minus करेंगे 16 अब यहां पे minus है जब आप minus से ही divide अब यह minus 4 multiply है अब divide करेंगे लेकिन यह sign change हो जाएगा यह less than है तो अब आप greater than हो जाएगा यहां पहले note कर देंगे डिवाइड बाइड बाइड माइनस 4 और बोथ साइड यह हमार पास क्या आएगा minus 4x divided by minus 4 और यह sign change हो गया 16 divided by minus 4 यह cancel हो गए 4 बन जा 4 फोर जा x is greater than equal to minus 4 अब यह देखी क्या है greater than है यह greater than minus 4 means इसका replacement set है वो natural number था और यह minus 4 है तो जब भी आप इसका solution set note करेंगे तो यहां पे समझने वाली बात है यह नहीं है कि आपने starting से ही लिख दिया minus 3 है minus 2 नहीं natural number हमें बोला गया है तो आप start करेंगे 1 से 1 2 3 and up to so on समझाय है क्योंकि x की value minus 4 से greater होने चीए इसमें minus 3 भी आएगा minus 2 भी आएगा minus 1 भी और 0 भी लेकिन replacement set में हमें condition दिये कि x की value natural number होने चीए तो natural number होगी तो obviously हो कहां से होगी 1 से start होगी यह हमने 0 लिया यह minus 1 minus 2 minus 3 minus 4 यह इधर कितना भी होगा इधर 1 2 3 4 5 यह पूरा जब आप इसको represent गरेंगे तो हम करते हैं इसको 0 से start करते हैं लेकिन 0 में क्या किया है मैंने open रख है means 0 include नहीं होगा इसमें 0 से start करके यह पूरी line आपकी as it is जाएगी ओके लाव डी पार्ट डी पार्ट में देखते हैं अब यहां पे हमारे पास दोनों साइड में हैं variables पहले variable को एक को cancel कर लेते हैं कैसे 8a इसमें से यह 5a है यह वाला remove कर लेते हैं तो यहां पे आप करेंगे subtracting subtract 5a from both sides 8a plus 4 minus 5a is less than 5a plus 16 minus 5a यह दोनों हमारे पास cancel हो जाएंगे यहां से 3a plus 4 is less than 16 अब 4 को remove करेंगे तो subtract 4 from both sides 3a plus 4 minus 4 is less than 16 minus 4 यह हमारे पास आया 3a is less than 12 12 नाव 3 को remove हरेंगे divide by 3 on both sides 3a divided by 3 is less than 12 divided by 3 3 4 जांग 3 से 3 कंसल a is less than 4 जो a की value है वो less than 4 होगी और जो replacement set है that is integers यह less than 4 है means जब आप इसको number line पहले solution set लिख लेते हैं solution set solution set में less than 4 है यानि 3 2 1 0 उसके बाद यह ऐसे आपके पास चलेगे जब आप number line पह लेंगे तो number line पह देखिए यह आपके पास 0 हो गया 1 2 3 4 minus 1 minus 2 minus 3 less than है यह एकी value 4 से तो आप open रखेंगे 4 के उपर यहां पहें आपने यह open रखा और यह value पूरी as it is ओके now question number 4 solve and represent solution set on number line इसको हमें solve करना है और represent करना है देखते हैं अब यहां पहें हमारे हमारे पास inequality के two signs है यहां पर हम क्या करते हैं split कर लेते हैं split the inequality in two parts कैसे यह हमारे पास होगी यह वाला part ठीक है एक होगा minus eight less than equal to one minus three brackets यह हमारे पास है और जो दूसरा part है उसको हम इधर लेते हैं यह वाला रहेगा यह ओके one minus three within bracket x minus two less than equal to 13 अब इसको solve करते हैं जैसे हमने question number three में किया था question number three में hard and fast टूल नहीं है अगर आपको direct समझाता है कि value क्या होगी तो आप बिना solve की भी कर सकते हैं अब इसमें देखिए पहले bracket को open कर लेते हैं minus eight less than equal to one minus three x plus three two is a sexy sign हो गया change अब इसमें minus eight is less than equal to minus यह हमार पर आएगा minus three x और यहां से क्या है यह one plus six यानि plus seven अब हमें यह seven remove करना है जो variable के साथ है आप कैसे करेंगे subtract करेंगे subtract seven from both sides minus eight minus seven is less than equal to minus three x plus seven minus seven यह हमार पास cancel होगे क्या है minus fifteen less than equal to minus three x अब minus यह इदर भी है और इदर भी है तो हमें minus से ही अब minus three से divide करना होगा divide by minus three on both sides तो यह आपके पास क्या आएगा minus fifteen divided by minus three जैसे ही हाँ पर माइनस साइन आएगा यह inequality चेंज हो जाएगा इसका साइन माइनस three divided by minus three minus three से माइनस three cancel और three five जा तो यहां से हमारे पास क्या आया five is greater than equal to x ओके अब इदर solve करते हैं one minus three x plus six less than equal to 13 minus three x plus seven is less than equal to 13 seven को remove करना है तो subtract seven from both sides minus three x plus seven minus seven less than equal to 13 minus seven seven से seven cancel हो गया माइनस three x is less than equal to 30 minus seven six अब माइनस three से हमें डिवाइड करना है डिवाइड बाइड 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 माइनस three on both sides माइनस three x डिवाइड बाइड माइनस three is greater than equal to sign ये change हो जाएगा क्याद कि माइनस ले रहे हम six divided by माइनस three यह cancel हो गया x is greater than equal to minus 2 अब यह दोनों देखिए अब यहां से हमें यह value अब find out करनी है यह हमारे पास क्या है इसको हम यहां पे note कर देते हैं 5 is greater than equal to x is greater than equal to minus 2 जो 5 is greater than equal to x which is again greater than equal to minus 2 यह हमारे पास इसका solution आया है अब इसको number line पे भी करना है और अगर आप इसको दूसरे तरीके से कर सकते हो कैसे इसको आप इदर भी लिख सकते हो minus क्या था minus 2 sign आप कैसे रहने चाहिए यह smaller होना चाहिए then x ओके यह भी ठीक है गभी आती सोचो की नहीं यह वलग गलत है यह भी हमारे पास ठीक है number line यहाँ पर draw कर लेते हैं जो x की value है वो हमारे पास 5 के equal to हो सकती है यानि यह हमने 0 लिया 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 इदर हमारे पास minus 1, minus 2, minus 3, minus 4, minus 5 अब इसमें देखिए इसके 5 के equal हो सकती है यानि आप 5 से start करोगे और यह 5 क्या है included है तो हमने यह dot ऐसा लिया included है तो और यह यहां से इदर start यह इदर आई और कहां तक है यह minus 2 तक minus 2 भी क्या है equal to देखो यह equal to है तो यह minus 2 भी इसके अंदर included है तो यह हमारे पास solution हो जाएगा इसका ओके यह number line पर इसका solution यह देखिए उसका solution था ए part का अब इसको जब आप करोगे तो इसमें हमें जो solution set है वो हमें क्या given है x belongs to natural number यहाँ पर अगर आप value लोगे तो आपके पास क्या होगा minus 2 minus 1 0 1 2 3 4 5 लेकिन जो solution set में इसका जो solution set होगा यह तो हम जो निकाल है वो है solution set के होगा इसका natural number यानि वन से आपको लेना है 1 2 3 4 5 ओके अगर इसको शो करना है तो आप previous जो किया था उस तरीके से करेंगे अगर इस वाले को करना है शो तो इसको फिर आप ऐसे करेंगे यह आपके पास क्या हो गया 0 1 2 3 4 5 6 हमें जो solution set में है वो natural number लेने है तो 0 यहां से मैं इसको open डग देती हूँ और यह कहां तक है यह यहां तक है यह यह मैंने इसको close कर दिया है ओके जो यह वाला है उसका solution हमने पीछे किया था और इस वाले थरीके से इसका solution यह होगा ओके क्योंकि कई वर के आउट में बच्चे कमेंड करते हैं नहीं कि नहीं मैंने आपने गलत करा दिया अब देखे मेरे according अगर आप देखोगे इसको solve करेंगे तो यह आना चाहिए लेकिन आप book में भी चैंसर चेक करेंगे तो आपके पास यह वाला यहां तक दिया है और देखेंगे तो मैंने आपको पहले बताई दिया था अब आप अपने आपसे अपने टीजर से कन्फर्म करिए कि आपको कौन से तरीके में करना है मैंने दोनों आपको बता दिये ओके नव बी पार्ट सबसे पहले हम स्प्लीट करते हैं प्लीट दा इन्ग्वैलिटी इन्टू टू पार्ट तू पार्ट तू एक्स माइनस बन लेस देन इक्वल तू पोर और सेकेंड पार्ट हमारे पास क्या है पोर इस लेस देन इक्वल टू एक्स प्लस थ्री ओके इसको अब सॉल्व करते हैं सबसे पहले यहाँ पर माइनस बन इसको रिमूव परेंगे सब्ट्रेक्टिंग वन सॉरी सब्ट्रेक्ट तो यह उल्रेडी है सोरी elimination में यह minus 1 है तो आप क्या करेंगे adding adding one on both sides 2x minus 1 plus 1 less than equal to 4 plus 1 अगर बच्चे कभी गलती हो जाती है तो उसको accept करने में कोई बुरा ही नहीं होती उसको accept भी कर लेते हैं कई बर जान बुझके नहीं की जाती है प्लो में हो जाती है तो यह हम भी इंसान है ऐसा कुछ नहीं है कई बच्चे कमेंट करते हैं आपको solve बरना नहीं आता यह नहीं आता ठीक है जो आपको सोचना हों सोची इसमें 2x less than equal to 5 अब यहां पर देखिए यह हमारे पास क्या है 2 multiply है हम क्या करेंगे इसको divide by 2 on both sides 2 से divide के यह cancel हो गया तो x हमारे पास क्या है x is less than equal to 5 by 2 then इस side में करते हैं यहां पर plus 3 है तो subtract करना होगा आपको subtract 3 from both sides minus 3 is less than equal to x plus 3 minus 3 यह cancel होगे 1 is less than equal to x यह हमारे पास आई inequality अब इन दोनों को हम combine कर लेते हैं यहां से आप देखेंगे कि जो x की value है यह है 1 is less than equal to x और यह इदर is greater than equal to 5 by 2 यह मत सोचे कि कैसे नोट कर दिया क्योंकि यहां पर देखेंगे जो x की value है यह greater than equal to 1 है और यह हमारे पास 5 by 2 तो इन दोनों में से greater हमारे पास क्या है इसको जब आप करोगे convert to to the 42.5 आए गाई यह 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 वाला ज्यादा होता है इसलिए यह बाद में note कर दिया इससे फर्क कुछ नहीं पड़ता है अब इसको जब number line पर करेंगे तो इसमें कोई issue नहीं है एक ही तरीके से हो जाएगा यह उस वाले में यह था कि मुझे लगता था कि हमें जब natural number given है तो बाद वाला होना चाहिए लेकिन बाद में comment ना है इसलिए मैंने दोनों बता दिये जो आपको जो teacher बोलते है वो आप करिए इसमें number line में यह क्या है one यह equal to है means क्या होना चाहिए closed होना चाहिए zero one two three four five इतना ज्यादा लेने की वैसे जरूरत है नहीं इसमें यह number line ली हमने यह one के equal है means one को include करना include करने के लिए हम क्या करते है जीरो उसको आपको यह dark कर दिया यह closed वाला हो गया यह include है इसमें और यह five by two क्या होता है two point five होता है तो यहां कहीं बीच में आपके पास क्या आएगा two point five तो आप इसको भी यहां पे close ले सकते है अब दू तो आपके पास थोड़ा सब्सक्राइब हो जाएगा अगर open रखोगी तो आप ऐसे ही करिए ओके इसको close रखिए और यह two point five यहां पे note कर दीजिए प्यूकि यह equal to है so value of x is greater than equal to one and less than equal to two point five now c part अब थोड़ा easy आपको लगने लगा होगा सबसे पहले आपको split करना है split करेंगे तो यह हमारे पास क्या आएगा two parts में split होगा seven is greater than equal to x minus three और second part में हमारे पास होगा x minus three is greater than minus of four इनको solve पर लेते हैं minus three है यह तो both side में आपको क्या करना होगा add करना होगा adding three on both sides seven plus three is greater than equal to x minus three plus three यह दोनों cancel होगे 10 is greater than equal to x इसमें भी करते हैं adding three on both sides add करने पे आएगा मारे पास यह x plus three sorry फ़ले तो वही note करना होथा x minus three plus three greater than minus four plus three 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 cancel हो गया x is greater than minus of one तो यहां से आमारे पास क्या आया 10 greater than equal to x is greater than minus one इसको आप कैसे note कर जकते हो ऐसे note ना अगर क्या आप ऐसे करिए minus one is less than x is less than equal to 10 तो यहां से आपके पास क्या आएग answer number line पर देखते है number line पर direct यह हमारे पास zero minus one minus two minus three one two three four five six seven eight nine ten यह equal to भी है इसके साथ ठीक है यह equal to है तो यह हमारे पास क्या होगा यह close होगा dark वाला dot होगा और इदर क्या minus one लेकिन minus one क्या है included नहीं है तो आप इसको ऐसे open वाला रखेंगे और यह इसकी value होगी ओके अगर solution set में वैसे आप लिखना चाहते हो तो उसमें क्या होगा यह value आप note कर सकते हो 0 1 2 कहा तक है यह 10 तो यह solution set वाले में आप पैसे भी note कर सकते है नाव D part D part में भी start आपको वहीं से करना है split the inequality into two parts 4 by 5 is less than equal to x plus 7 by 2 x plus 7 by 2 is less than equal to 7 by 4 अब इसमें करेंगे यहाँ पर two divide में है तो पहले two को remove करेंगे तो divide by two on both sides इसमें भी same ही होगा इसके बाद divide करेंगे तो two cancel हो जाएगा यह हमारे पास क्या आएगा 4 by 5 यहाँ पर लिखेंगे देते हैं इसको x plus 7 क्या किया मैंने divide नहीं करना divide तो already है sorry multiply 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 करना था so sorry पता नहीं कहा दिमाँ चला गया multiply करना जाएगे आपको multiply by 2 जब multiply किया तो यह cancel हो गया इधर हमारे पास क्या आया 8 by 5 is less than equal to x plus 7 अभी 7 इधर add है तो हमें subtract करना पड़ेगा subtract 7 from both sides 8 by 5 minus 7 less than equal to x 8 plus 7 minus x x plus 7 minus 7 यह था यह cancel हो गया यह हमारे पास क्या आएगा minus में आएगा LCM लेके हम इसको solve हो रहेंगे तो 8 minus 35 divide by 8 less than equal to x इसमें से 8 हम minus करेंगे तो यह आएगा 27 by 8 is less than equal to x और यह जो आएगा यह minus में होगा क्योंकि 35 greater number है इसको decimal में अगर convert करेंगे तो 8, 3 is a 24 यह minus में होगा 8, 24 होगा 3 remainder 8, 3 is a 24 then 6, 0 तो इसको जब हम लेंगे 2 decimal places में तो यह हमारे पास क्या आएगा इसको आप node कर सकते हैं minus of 3.4 सिर्फ 1 digit तक हमने लिया यह is less than equal to x इदर भी करते हैं multiply करना था थो x plus 7 divide by 2 multiply by 2 2 से 2 cancel हो गया 7 by 4 multiply by 2 यहां पे आया x plus 7 less than equal to 7 by 2 क्या होते है 3.5 यह 7 add है तो आप क्या करना है subtract subtract 7 from both sides x plus 7 minus 7 less than equal to 3.5 minus 7 यह cancel हो गया x is less than equal to 3.5 minus में होगा क्योंकि minus करेंगी तो यह 3.5 आएगा 7 से minus किया 3.5 को minus of 3.5 अब यहां से हमारे पास limit क्या आई यहां पे भी mistake है यह 5 होना था और 8 नोट कर दिया flow में मैंने तो यह आपके पास क्या आएगा यहां से minus of 5 5s are 25 5 4s are 20 minus of 5.4 अब यह limit यह देखिए क्या कि है मैंने यह वीडियो को पोस करके देखा कि यहां पे 3.4 आ रहा है यह 3.5 है तो इतना nearby कैसे हो सकता है तो वहां पे मुझे यहां mistake मिली अब इसको हम note कर सकते हैं दौनों को combine करके minus of 3.5 और इधर हमारे पास क्या है minus of 5.4 less than equal to x यह हमारे पास आ गया combine करने के बाद अब इसको number line पे भी करना है number line पे करेंगे इसमें आपको थोड़ा सध्यान यह देना होगा कि यह minus of 5.4 है तो आप minus of 6 यहाँ पे लिया आप एक point के उपर यहाँ पे दिखाएंगे कि यह 5.4 है okay minus of 5.4 यह आपने closed रखना है फिर और इसको आप ले के जाएंगे minus 4 minus 3 minus 2 0 यहाँ पे तो आपको वैसे जरुद भी नहीं है आपको सिर्फ यह वाला पार्ट चाहिए 3.5 यहाँ पे आपके पास 3.5 होगा इसको भी close रखोगे और इसको यह ओके आपको दिखाना है कि यह minus 3.5 है यह minus 5.4 है और इसको closed में रखना है क्योंकि यह inequality में equal है यह equal है इसलिए ही आएगा ओके आज इतनी भी mistake हुई उसके लिए so sorry Thank you so much for watching my video and have a great day